इस वीडियो में बात करेंगे बिहार नई सिक्षकवर्ती में जो जूनियर की सिक्षकवर्ती यानि 6-8 के लिए वेकेंसी आ रही है तो डिस्क्रिप्शन जरू चेक करने जा रहा हूं और उससे पहले में एक इंपॉर्टेंट पॉइंट यह बता दूं कि बिपेसी जैसे आपका कभी भी सलेवस जारी नहीं करेंगा बस आपको यह बताएगा कि आपको सब्जेक्ट क्या रहेगा बस यह गड़ीत यानि की मैट्स बस यह बता दिया जाएगा आपको अब इसमें आपको कितना पढ़ना है यह बीपेसी कुछ भी नहीं बताएगी बोलती है कि हम सतही गया नहीं पूछेंगे कुछ भी पूछ सकते हैं मतलब यह मान के चलिए कि तक लगभग 6-8 की जैसे 10 तक जो सलेबस था शरी पी आटी के जो सलेबस था ओटेंथ लेवल तक आया हुआ था तो 6-8 का मान के चलिए कि 12 लेवल तक का जो टफनेस लेवल रहेगा यानि कठीनता का जो लेवल रहेगा वो लगभग 12 तक की जाने के उमीद है कहीं लग रह पूछा गया था ठीक है तो अपनी तयारी थोड़ा सा लेवल बढ़ा के करिएगा तो यहां पर मैं जो सलेबस बता रहा हूं यह बस एक अनुमानित सलेबस है अलगभग यह टॉपिक रहने ही रहने मैस आगी तो क्या यह नंबर सिस्टम या फिर जितना भी अलजेब्रा ह आता है यह तो अपैस बारे में सब कुछ बढ़े हैं और कोई भी नहीं चोड़ता कुछ भी तो जितना मैं इस बता रहा हो इसके कौर्डिंग आप प्रॉपर तैयारी स्टार्ट कर सकते हो क्योंकि सलेबस आएगा तो लगभग अक्टूबर में तो आपको आपके पास 15-20 तो आई ये देखते हैं सलिबस में मैं सलिबस यानि गड़ी सलिबस की बात करें सबसे पहला है आपका प्राक्तिक संख्या है पॉड़ संख्या है परिमेह संख्या है ठीक दूसरा है पॉड़ चाहिए प्राक्तिक रहे नेचुरल लंबर पूर्श के होल लंबर परिमेस संख्या यानि रेष्णनल लंबर पूढांग इंटीजर की बात हो रही है कोस्ट कोस्टक यानि ब्रैकेट में जो रहेगा आपका ब्रैकेट से रिलेटेट कोशन आते हैं लगुत्तम समापड़तों को महब्तम समापड़ता कि यानि कि लसा और महसा की बात हो रही है लसीम और से अफ की यह रहे हैं फिर उसके बाद आता है वर्गमूल गनमूल और सरसमी का वर्गमूल मतलब स्कॉयरूट गनमूल य आता है उससे रिलेटेट कोश्यर रहेंगे फिर इसके बाद रीजी वंजगों का जोडगाना अगुड़ा भाग जबिघणी में जितने भी भी यह निए लिग्वाद आपका तेमां पदों का गुड़ांग फिर इसके बाद संजाती वेगी जाती पद वंजगों कि डिग सब्सक्राइब कर रहा है तो यह सारी टॉपिक रहेंगे आपके सलेबस में यह सब रहेंगे इसके अलावा कुछ बचता है तो आप देख लेना खुद भी क्योंकि मतलब अब बच्च कुछ भी बने वो बोलती है कि जितना पड़ सको हम कुछ नहीं बताएंगे आप डिटेल में सारी चीज़ा पड़िया वो कुछ सलेबस में एक्जेक्ट कुछ नहीं बताया जाता ठीक है आपने पहले भी देखा होगा नाइन टेंट की जो वेकेंसी थी और रिल करेंगे लेवल का भी नहीं था ओटेंथ लेवल से उपर गार और ऐसे से कोशन थे ओलेबल के भी नहीं दिये थे एकदम क्रिटिकल पॉइंट वाले कोशन पूछे ते जिसको हवा भी न लगए किसी को जो अच्छे से त्यारी किया था उस वहीं लोग कर पा रहे थे फिर यानि की रेश्यो एन प्रपोर्शन फिर प्रस्चत्ता यानि प्रसेंटेज लाभानी प्रॉफिट लॉस साधारण व्याज सिंपल इंड्रेस्ट चकृदी व्याज कंपाउड इंड्रेस्ट फिर इसके बादे सांग के की में देखेंगे आकड़ का वर्गी करण ये यानि इसके बादे संभावना प्रायक्ता ग्राफ दंडार एक तथा मिस्ट दंडार इक फिर इसके बादे कार्थी तल शेत्रमें टी में शुरेशन जिसे बोलते हैं मतलब एरिया परिमीटर रेक्टेंगल स्कायर सारे मतलब जितने भी टूडी फिगर और त्रीडी फिगर एंस तरीबल अ मतलब जो की जूनियर के लिए यह अफका सलेस रहेंगा इसको जूनियर के लिए मत समझे पी एर टी के लिए भी समझे लगवाक पी आर्टी में भी इससे कम तो कोई नहीं पूचा गया था देखें पीमी कोड़ेटी के की सा कुस्षिन से कॉशन आया थे लीनिर सब्सक्राइब तो इसके बाद में तो इसके बाद में सस्ट की वीडियो बनाऊंगा जो कीजिए पर इसके बाद सब्सक्राइब और फिर उसके बाद टॉपिक वाइज आपकी क्लासे स्टार्ट करूँगा ठीक वीडियो कैसा लगा वीडियो प्संदाय तो लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करेज़े थैंक्यू फॉर वाचिंग भगवान करें आपका दिन सुभव